Gram panchayat chunav में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि इस बार 2025 में जो यूपी में पंचायत चुनाव होना है वो कुल कितने चरणों में होगा और ये चुनाव की जो संभावित तिथियां हैं ये कब तक अनाउंस होंगी और आपको चुनाव लड़ने के लिए तैयारी कब से शुरू करना है, इस बात की पूरी की पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर देने वाला हूं। तो जो लोग पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं सब्सक्राइब कर लें और मैं कोशिश करूंगा कि लगातार ऐसी ही वीडियो आपको हमेशा हमेशा देता रहूं। तो देखिए दोस्तों, एक साल की बात नहीं है, एक चुनाव की बात नहीं है, लगभग लगभग हर चुनाव में ये पाया गया है कि चार चरण में, तीन चरण में चुनाव संपन्न कराए गए हैं। और ये यूपी में पंचायत चुनाव का इतिहास रहा है कि चार चरण या तीन चरण में ही चुनाव हुए हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश कोई छोटा राज्य नहीं है, बड़ा राज्य है और इतने बड़े राज्य और इतनी बड़ी जनसंख्या में एक साथ पंचायत चुनाव कराना थोड़ा सा इम्पॉसिबल लगता है। इस वजह से और गुणवत्तापूर्वक, शांतिपूर्वक, सही तरीके से सभी चीज़ों को मैनेज करते हुए कोई अन्य चीज़ें इस चुनाव की वजह से डिस्टर्ब ना हो, कोई दूसरा डिपार्टमेंट विभाग इस चुनाव की वजह से ज़्यादा नुकसान या घाटे में न जाए, ना ही पीछे हो, इस वजह से चार चरणों में चुनाव लगभग लगभग कराए जाते हैं। इसका फ़ायदा ये होता है कि चुनाव में जो चुनाव कर्मी, चुनाव कराने वाले जो भी संबंधित छोटे लेवल से लेकर बड़े लेवल तक के अधिकारी कर्मचारी ड्यूटी में लगाए जाते हैं, तो वो किसी न किसी दूसरे विभाग से लिए जाते हैं, चाहे वो सुरक्षा व्यवस्था के हों, चाहे बूथ लेवल के हों। तो अन्य विभागों को बिना डिस्टर्ब किए चुनाव संपन्न कराना एक तरह का अच्छा ही माना जाएगा। इस वजह से चार चरणों में चुनाव होता है, ताकि सुरक्षा व्यवस्था, पुलिस व्यवस्था, पुलिस प्रशासन और संबंधित जो अधिकारीगण हैं उनको पर्याप्त मात्रा में पाया जा सके और वे जिस विभाग से आएंगे उस विभाग में भी बहुत ज़्यादा स्टाफ की कमी ना हो। तो इस वजह से चार चरणों में चुनाव होते हैं। तो मुझे लगता है कि आने वाले हमेशा पाँच साल में जब भी चुनाव होंगे पंचायत चुनाव, तो ये चार चरण तीन चरण में ज़रूर होंगे, कभी-कभी पांच चरणों में भी हो सकता है। कभी ऐसा नहीं पॉसिबल मुझे लगता है कि ये सिर्फ एक चरण में चुनाव हो।
तो ये बात रही चार चरण वाली। लेकिन दूसरी बात कि चुनाव कब होगा, भाई मेरा तो यही मानना है कि 2020 में सितंबर में चुनाव होने थे, अक्टूबर में चुनाव होने थे। तो अगर 2020 में सितंबर अक्टूबर में चुनाव हुआ होता तो एकदम एग्जैक्ट 2025 सितंबर अक्टूबर में चुनाव 100 परसेंट गारंटी के साथ होता। लेकिन कुछ अन्य कारणों की वजह से, कोरोना महामारी की वजह से कुछ विभाग में लेट लतीफ़ी हुई, उसके बाद आरक्षण का मामला गड़बड़ाया, हाई कोर्ट में चला गया। तो कुल मिला जुला करके तीन तरह का बड़ा बड़ा डिस्टरबेंस हुआ, जिसके वजह से चुनाव सात महीने, आठ महीने विलंब से हुआ और सात आठ महीने विलंब करते करते 2021 आ गया। 2021 के अप्रैल महीने में चार तिथियाँ डाली गईं। चार तिथियों में यानी चार चरणों में चुनाव संपन्न हुए और मई महीने में रिज़ल्ट आया। तो 2021 मई के हिसाब से अगर आप काउंट करेंगे तो 2026 का मई चुनाव कराने के लिए तिथि आपको लगेगा कि सही है। लेकिन मेरे हिसाब से, मेरे टीम के हिसाब से, मेरे अपने मतानुसार मुझे लगता है कि किसी स्कूल में अगर आप जा रहे हो, एक दिन अगर देर हो गया तो वह आप नियम नहीं बना लोगे। स्कूल का जो टाइम है वो टाइम से ही चलेगा। एक दिन अगर विलंब आप हुए किसी कारण से तो अगले दिन आप समय से ही ना आएँगे। तो इसी बेस पर, इसी तर्ज पर मैं कह सकता हूँ कि अगर पिछली बार सात महीने किसी वजह से देरी हुआ तो उसको हमेशा के लिए नियम नहीं बना लिया जाना चाहिए। इस बार जो 2025 में चुनाव होना चाहिए, सितंबर में होना चाहिए, अक्टूबर में होना चाहिए, मेरे हिसाब से तो ये है। और आप दर्शकों से मेरा निवेदन है कि आपके हिसाब से कब होना चाहिए चुनाव, comment सेक्शन में अपनी राय मुझे दीजिए, ताकि मुझे पता चले कि जिस तरह से मैं या मेरी टीम सोचती है कि आप भी ऐसे सोच रहे हैं या आप एकदम ज़ीरो एक्टिविटी में हैं। ज़ीरो एक्टिविटी का मतलब कि चुनाव आगे हो पीछे हो, आपसे कोई लेना देना नहीं है। तो हो सकता है कि आप भी मेरी जैसे ही सोच रहे होंगे, तो comment करके ज़रूर बताइएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।